खुशामदीद everyone. Today I am going to start episode number three of Ay Dil Hai Mushkil अज़ कलम Pari Shah. कराची पे एक और सुबह रोशन हुई। इस वक्त काफ़ी लोग वॉक के लिए निकले थे। यूशे भी अपना माइंड फ्रेश करने के लिए निकली थी। पार्क में सर झुकाए आहिस्ता आहिस्ता चल रही थी कि कोई और भी साथ कदम से कदम मिलाने लगा था। सर उठाए बगैर समझ गई थी कि वो कौन होगा, लेकिन इग्नोर किया था। कैसी हैं आप? प्यार से पूछा गया था। हम्म, ठीक हूँ, मध्यम आवाज़ में जवाब दिया। आज सीधा जवाब मिलने पर वो हैरान हुआ। अपसेट लग रही हो, कुछ हुआ है क्या? इसको फ़िक्र हुई थी। अब क्या होना रह गया है मेरी ज़िंदगी में? न चाहते हुए भी वो तल्ख हुई थी। आप दुखी क्यों हो रही हैं? वो परेशान हुआ। खुश होने की वजह नहीं है कोई। सर वैसे ही झुका हुआ था। आप एक मौका तो दें, मैं आपकी ज़िंदगी को खुशियों से भरना चाहता हूँ। दिया था मौका, लेकिन तुमने अपनी फ़र्ज़ को चुना था। खैर जाने दो, अब इन सब का क्या फ़ायदा। वो जाने के लिए मुड़ी। शहराम ने हाथ पकड़कर रोका था। यूशे रुकी और शहराम की तरफ देखा, लेकिन कहा कुछ नहीं। शहराम ने पास पड़े बेंच की तरफ इशारा किया तो वो चुपचाप बैठ गई। शहराम हैरान हुआ था। इस दिन तो मुक्का मार दिया था इसने, आज कुछ नहीं कहा। शहराम साथ बैठा था। क्या हुआ यूश, आप ऐसी क्यों हो गई हैं? पता नहीं, मुझे कुछ भी नहीं पता, यूशे नम आवाज़ में बोली थी। शहराम ने इसके कांधों पर दायां हाथ फैलाया और दूसरे हाथ से इसका हाथ पकड़ा था। आप भूल क्यों नहीं जाती हैं वो सब? माजी गुजर गया है। अपने माजी की वजह से हाल और मुस्तकबिल ख़राब करना कहाँ की अक्लमंदी है? क्या आप भागते भागते थक नहीं गई? शहराम नरमी से बोला। यूशे की आंखों से टप टप आंसू गिरने लगे। अब आप रोके मुझे तकलीफ़ दे रही हैं। शहराम ने आंसू साफ किए थे। प्लीज़ मुझे जाना है। यूशे ने हाथ हटाना चाहा। क्या आप एक बार हमारे बारे में नहीं सोच सकती? अब तो इब्तिशाम भी शादी कर रहा है। क्या आपको मुझ पर तरस नहीं आता? शहराम ने बेचारगी से कहा था। मैं चलती हूँ। यूशे उठते हुए बोली थी। प्लीज़ एक बार सोचिएगा ज़रूर, ज़िंदगी बार बार नहीं मिलती। शहराम पीछे से चिल्लाया था। शहराम की नज़रों ने दूर तक इसका पीछा किया। मैं सोचूं तो मेरा ख्याल हो तुम, मैं मांगूं तो मेरी दुआ हो तुम। सीन चेंज। क्या हुआ यूशे, कहाँ रह गई थी तुम? हम कब से वेट कर रहे हैं तुम्हारा, फ़िक्र हो रही थी, तुम ठीक हो ना? मरहा ने दरवाज़ा खोलते ही फ़िक्रमंदी से कहा। हाँ ठीक हूँ, बस पार्क में कोई मिल गया था। यूशे सोफे पे बैठती बोली थी। क्या कहा, कोई बात हुई? नैना भी पास आके बैठी थी। हाँ, कह रहा था कि मेरे बारे में सोचो। यूशे अपने हाथ को देखती बोली। तो तुमने क्या कहा? मरहा ने पूछा था। कुछ नहीं कहा मैंने, मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा मैं क्या करूं। यूशे अफसुर्दगी से बोली। कोई बात नहीं मेरी प्यारी, तुम जो भी फैसला लो, हम तुम्हारे साथ हैं, नैना ने इसको साथ लगाते हुए कहा। हाँ, we are always with you, Marha भी बोली थी। यूशे दोनों की फ़िक्र पे मुस्कुराई थी। सीन चेंज। हॉस्पिटल में आज मरहा ने न्यू डॉक्टर फ़ायज़ा के साथ काम करना था। डॉक्टर फ़ायज़ा तो पूरी तरह तैयार होके आई थी। मेकअप की तह चेहरे पे लगाए, तंग और चुस्त लिबास में वो हॉस्पिटल के माहौल में नमूना ही लग रही थी। अस्सलाम वालेकुम सर, डॉक्टर फ़ायज़ा, मरहा ने वार्ड में आते सलामती भेजी थी। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप डॉक्टर मरहा? फ़ायज़ा नज़ाकत से हाथ हिला के बोली थी। मैं बहुत प्यारी हूँ, शुक्रिया आपका, मरहा ने मुंह बना के जवाब दिया था। पहले आप दोनों काम कर लें, फिर गॉसिप कर लीजिएगा, शयान ने काम की तरफ ध्यान करवाया था। जी सर, आपके सारे बच्चों की फ़ाइल मैंने बना ली है, मरहा ने फ़ाइल इसकी तरफ बढ़ाई थी। गुड डॉक्टर मरहा, शयान ने सर हिलाया था। ओह, ये फ़ाइल, ये मैंने ही कहा था इसको बनाने को, डॉक्टर फ़ायज़ा ने मुंह बना के कहा था। अच्छा गुड वर्क, नेक्स्ट भी ऐसे ही कीजिएगा, शयान कहता चला गया। मरहा का दिल किया इसकी गर्दन मरोड़ दे, लेकिन ज़ब्त करके चली गई। ये पहली और आखिरी दफ़ा था। अब इसने कुछ ऐसा किया तो जो होगा ना देखा जाएगा। सीन चेंज। हॉस्पिटल से ऑफ होने वाला था। ऐसे में इन चारों ने पार्क जाने का प्लान बना लिया, लेकिन काफ़ी देर से यूशे गायब थी। ज़ोरदार आवाज़ से दरवाज़ा खुला। यूशे अंदर दाखिल हुई और अपने घुटनों पर हाथ रखकर तेज़ तेज़ सांस लेने लगी। कौन सी रेस लगाकर आ रही हो या कुत्ते पीछे पड़ गए थे तुम्हारे? नैना बोली थी। यूशे कुछ कहने ही लगी थी कि मुराद को देखकर आंखें चमकी थीं। वो दरअसल मैं चेक कर रही थी कि अगर मैं भागूं तो क्या स्पीड होगी मेरी, यूशे मुराद को देखती हुई बोली थी। नैना और मरहा ने एक दूसरे को देखा था। तुझसे ऐसी ही तवक्को की जा सकती है। अच्छा छोड़ो, हम पार्क जा रहे हैं, तुम चलोगी? मुराद ने पूछा था। नहीं, मैं अभी पार्क से ही आ रही हूँ, थक गई हूँ, तुम लोग जाओ, यूशे बैठती हुई बोली थी। ठीक है, हम चलते हैं, मुराद कहता बाहर की तरफ बढ़ा था। सुनो मुराद, तीनों जाने ही लगे तो यूशे ने रोका था। हाँ बोलो, मुराद मुड़ा। वो तुम्हें वो वाली आंटी याद है जिन्होंने तुम्हारी इंसल्ट की थी? यूशे सोचती हुई बोली थी। हाँ याद है, तुम क्यों पूछ रही हो? हाँ वो ना, मैं अभी पार्क गई थी तो मैंने इनकी हेल्प की थी। तुम इनको कहना कि कुत्ते वाला आइडिया मेरा था, बिल्कुल ऐसे ही कहना, यूशे मासूमियत से बोली थी। क्यों, मैं क्यों बोलूँ? मुराद ने मशकूक नज़रों से इसे घूरा था। वो मैंने इनका कुत्ता ढूंढने में हेल्प की थी ना, तो शायद वो कोई इनाम ही दे दें, यूशे आंखें घुमा के बोली थी। अच्छा अच्छा, मैं कह दूँगा। मुराद इनाम का सुन के खुश हो गया था। बेचारा खुशी में ये भूल गया कि आंटी के पास तो कोई कुत्ता था ही नहीं। पार्क का मंजर। कहाँ है वो आंटी? मुराद इधर उधर देखता हुआ बोला। वो रही, मरहा ने इशारा किया। मुराद जल्दी से आंटी के पास पहुंचा। अस्सलाम वालेकुम आंटी, बड़ी तमीज़ और तहज़ीब से बोला। आंटी ने आवाज़ सुन के मुराद को देखा जो अपनी बत्तीसी की नुमाइश कर रहा था।
आंटी ने इसे देखते ही पहचान लिया कि ये वही लड़का है जिसने इस दिन इनके कपड़े ख़राब किए थे। क्या है? आंटी गुस्से से बोली थी। मुराद बड़े मज़े से बोला, आंटी, वो कुत्ते वाला आइडिया मेरा था। ये सुनने की देर थी कि आंटी ने अपने पाँव से मोटे सोल वाली जूती निकाली और शुरू हो गई मुराद पे। वो बेचारा कभी इधर देखता तो कभी इधर। अब मंजर कुछ यूँ था कि मुराद आगे आगे और आंटी जूती हाथ में लिए पीछे पीछे। फ्लैशबैक। कुछ देर पहले यूशे पार्क में बैठी थी। या अल्लाह, क्या बोरिंग दिन है। अचानक ही नज़र इस आंटी पे पड़ी थी जिन्होंने मुराद की अच्छी वाली की थी। यूशे आंटी के पास जाके बोली, आंटी पीछे कुत्ता। ये सुनने की देर थी कि आंटी ने पीछे देखे बगैर ही भागना शुरू कर दिया। हाय, बेचारी आंटी इतना तो अपनी जवानी में नहीं भागी होंगी जितना यूशे ने बुढ़ापे में भगा दिया। यूशे भी इनके पीछे ही भाग के आई थी। आंटी, आप भाग क्यों रही हैं? बड़ी मासूमियत से पूछा। अभी तुमने कहा ना कि पीछे कुत्ता। आंटी ने फूले हुए सांसों के साथ जवाब दिया। हाँ तो मैंने ये कब कहा था कि आपके पीछे है? यूशे आंखें पटपटा के बोली, आंटी का दिल क्या इसका सर फाड़ दे, लेकिन ये क्या, यूशे तो ऐसे ही गायब हुई थी जैसे गधे के सर से सींग। यूशे की बच्ची, क्या था ये? मुराद चीखता हुआ रूम में आया था। क्या हुआ, इनाम पसंद नहीं आया? यूशे की मासूमियत देखने लायक थी। मरहा और नैना तो हंस हंस के लोटपोट हुई पड़ी थी। किस चीज़ का बदला लिया है तुमने मुझसे? मुराद ने दांत पीसे, अभी तक कमर पे दर्द था। बड़ी मासूमियत से बोली, वो जो इस दिन तुमने नैना को तंग किया और फिर हम पर सीनियर होने का रोब झाड़ा, बस इसी का छोटा सा बदला लिया है। ये छोटा सा बदला था? मुझे इतने मिर्ची वाले गोलगप्पे खिला दिए और बिल भी इतना सारा दिया और आज आंटी से मार भी खिलाई। मुराद ने दुहाई दी। हाँ बिल्कुल छोटा सा। यूशे ने आंखें घुमाई थी। अब भी कुछ बाकी रह गया है। मुराद ने दांत कचकचाए थे। आहा, बड़े समझदार हो, बस कुछ देर में पता चल जाएगा। यूशे ने सर हिलाते जवाब दिया। अब क्या है? डरते डरते पूछा था। बहुत मज़े का है, तुम एक घंटा वेट करो, आधे घंटे में तुम्हें पता चल जाएगा। यूशे मज़े से बोली थी। कुछ देर बाद मुराद के चीखने की आवाज़ आई थी। यूशे, क्या है ये? क्या हुआ मुराद? यूशे मज़े से बोली थी। या अल्लाह, आज कौन सा मनहूस दिन था, उफ मेरे खुदा, मुराद चीखा था। मोबाइल यूशे के सामने किया जहां आंटी मुराद की ठुकाई कर रही थी और वीडियो फेसबुक पेज पर वायरल हो गई थी। ऊपर लिखा था, दी ग्रेट डॉक्टर यूशे से पंगा लेने वाले सीनियर की हालत। वैसे कैसा लगा सरप्राइज़? यूशे ने हाथ झाड़े थे। या अल्लाह, कहाँ फंस गया मैं? मुराद की दुहाइयाँ सुनने वाली थी। बहुत अफसोस हुआ, अगली बार मुझसे या मेरे दोस्तों से पंगा लेने से पहले सोच लेना, यूशे ने वार्न किया था। वैसे अब तुम भी हमारे दोस्त हो, बस ये कुछ पिछला हिसाब किताब था, क्लियर हो गया। बेचारा मुराद शदीद सदमे में था। हाँ जी, तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि वीडियो किसने बनाई। जाहिर सी बात है हमारी मरहा और नैना ने। बेचारा मुराद।
सीन चेंज। मुराद सुबह अपने ऑफिस में दाखिल हुआ तो सामने तीनों सर झुकाए खड़ी थी। सर तो सिर्फ दोनों ने झुकाया हुआ था, नैना तो ऑफिस का जायज़ा लेने में मसरूफ़ थी। मुराद इनको नज़रअंदाज करता हुआ अपनी चेयर पर बैठा और काम करने लगा। यूशे और मरहा ने एक दूसरे को देखा था। I am sorry मुराद, कल हमने कुछ ज़्यादा ही कर दिया। यूशे ने झुके हुए सर से जवाब दिया। हाँ I am sorry to. मरहा ने भी ज़ोर शोर से सर हिलाया था। मुराद ने एक नज़र इनको देखा, फिर सर झटक के काम करने लगा। प्लीज़ मुराद देखो, अब हम सॉरी बोल रहे हैं ना। यूशे फिर बोली। तो मैंने कहा है कि सॉरी बोलो। मुराद ने सर उठा के इनको देखा था। देखो मुराद, हम तो दोस्त हैं ना, ये सब तो चलता है। यूशे ने समझाने वाले अंदाज में कहा। वाह, दोस्त को अच्छी खासी मार खिला दी, फिर हम दोस्त हैं? कल को गोली मार के कहोगी कि हम दोस्त हैं, ये सब चलता है। नहीं भाई, मुझे मरने का कोई शौक नहीं है, अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई। मुराद ने अपना दुखड़ा रोया था। अच्छा ना, पहली और आखिरी दफ़ा माफ़ कर दो। यूशे ने मिन्नत करने वाले अंदाज में कहा। ठीक है, तीनों कान पकड़ के माफ़ी मांगो। मुराद ने एहसान करने वाले अंदाज में कहा था। क्यों तीनों माफ़ी मांगो? जिसका प्लान था वो माफ़ी मांग रही है, काफ़ी है। नैना ने घूर के कहा। तुम भी तो शामिल थी इनके प्लान में। मुराद ने भी बराबर घूरा था। जी नहीं, मैंने और गुलाबों ने सिर्फ वीडियो बनाई थी, बाकी प्लान डेविल का था। नैना ने अपना खाता साफ किया था। हाँ तो तुम भी इस गुनाह में शरीक हो। मुराद ने इसके कान में हिलती हुई बाली को देखा था। अच्छा भाई, तुम दोनों तो लड़ना बंद करो। बताओ मुराद, माफ़ किया या नहीं? यूशे ने इनको चुप कराया था। ठीक है, मेरी एक शर्त है। मुराद ने एहसान अजीम किया था। कौन सी शर्त? मरहा जल्दी से बोली थी। आज मिस यूशे हम सबको गोलगप्पे खिलाएंगी। मुराद ने इन तीनों की शक्लों को देखा था। हम्म ठीक है, मंजूर है मुझे। इसी पार्क में इसी जगह। यूशे ने मंजूरी दी। ओके डन। ऑफ होने के बाद मेरी गाड़ी में। मुराद कहता अपना काम करने लगा। सीन चेंज। आज दो दिन बाद ताजवर की तबीयत और जहनी हालत पहले से बेहतर थी। सादिया बेगम ने सोचा कि अभी बात कर ले, ज़्यादा देर करना ठीक नहीं। ताजवर बेटा, मेरी बात सुनना। किचन में खड़ी ताजवर को पुकारा। जी आंटी। वह हाथ साफ करती बाहर आई थी। बेटा, क्या करती रहती हो? मैंने मना किया ना तुम्हें, तुम्हारी तबीयत अभी ठीक नहीं हुई है और ये काम तो नौकर भी कर देंगे। सादिया बेगम ने इसे पास बैठाते हुए कहा था। कुछ ही दिन में वो इनको अपनी बेटी की तरह अजीज़ हो गई थी। ताजवर बहुत ही सुलझी हुई लड़की थी, बहुत खूबसूरत ना सही लेकिन प्यारी थी। कोई बात नहीं आंटी, मैं घर में भी यही काम करती थी। ताजवर आराम से बोली। बेटा, मैं तुमसे कुछ बात करना चाहती हूँ। सादिया बेगम ने इसका हाथ पकड़ा। जी आंटी बोलें। ताजवर ने इनका हाथ थामा था। बेटा, मैं ज़्यादा घुमा फिरा के नहीं कहूँगी। मेरा बेटा इब्तिशाम तुमसे शादी करना चाहता है।
देखो बेटा, मैंने तुम्हें अपनी बेटी माना है, लेकिन जिस माशरे में हम रहते हैं वहाँ इस तरह बगैर किसी रिश्ते के रहना बुरा समझा जाता है। वैसे भी एक लड़की का असल रिश्ता इसका महरम रिश्ता होता है। मेरे घर में दो जवान बेटे हैं, मैं नहीं चाहती कि कल को मेरे बेटों की वजह से तुम्हें कोई मसला या तुम्हारे बारे में कोई ऐसी वैसी बात हो। बेटा, तुम एक बार सोच लो, इब्तिशाम मेरा सगा बेटा तो नहीं है, लेकिन मुझे शहराम की तरह ही अजीज़ है। मैंने इनमें कभी कोई फ़र्क नहीं किया। मेरी तो बहुत ख्वाहिश है कि तुम हमेशा मेरे घर में ही रहो, लेकिन मैं अपना फ़ैसला तुम पर मुसल्लत नहीं कर सकती। जो भी तुम्हारा फ़ैसला होगा हम सबको मंजूर होगा। सादिया बेगम ने रसान से अपनी बात कही थी। ताजवर इनको देख रही थी कि क्या जवाब दें। क्या अल्लाह ऐसे भी मेहरबान होता है? कहाँ कल इसके पास अपना कहने को कोई नहीं था और आज जहाँ माँ बाप और भाई मिला, वहाँ एक महरम रिश्ता भी मुंतज़िर है। इन दो दिनों में शहराम ने इसे बिल्कुल बहनों की तरह ट्रीट किया था। वो तो अल्लाह का शुक्र अदा करती नहीं थक रही थी, जिसने इस गंदगी से इसे निकाल कर ऐसी जगह भेज दिया जहाँ रिश्ते सिर्फ खून के नहीं बल्कि दिल के भी हैं। जाओ बच्चे, रूम में जाकर सोच लो, कोई ज़बरदस्ती नहीं है तुम्हारे साथ। जो तुम्हारा फ़ैसला होगा वही आखिरी होगा। सादिया बेगम इसका सर थपक कर चली गई थी। सीन चेंज। शाम के वक्त पार्क में काफ़ी रौनक थी। यूशी इन सब को लेके गोलगप्पे खिलाने लाई थी। स्टॉल वाले अंकल भी इनको देखकर खुश हो गए थे। आज बहुत दिनों बाद यूशी हाथ आई है गुलाबो, आज हम दिल खोल कर खाएंगे। नैना मज़े से बोली थी। हाँ हाँ, आज तो हम खूब ऐश करेंगे यूशी के पैसों पे। मुराद ने भी हिस्सा डाला था। देख लो तुम लोग, मैं सिर्फ दो सौ रुपये दूंगी। यूशी फ्याजी से बोली थी। बस दो सौ? मुराद की आंखें फट गईं। हाँ तो तुम लोगों पे मैं इससे ज़्यादा पैसे नहीं लुटा सकती, यूशी ने दांत निकालते हुए कहा था। अच्छा देखते हैं, मरहा ने कहते अंकल को प्लेट बनाने का इशारा किया था। नैना ने जैसे ही गोलगप्पा मुंह में रखा था, मुंह जल गया था। वो ज़्यादा मिर्च नहीं खाती थी, आंखों से पानी बहना शुरू हो गया था। पानी पानी, नैना चिल्लाई थी। मुराद ने अपनी प्लेट रखी और भाग के पानी लेके आया था। ये लें पानी। नैना की आंखों में आंसू देखकर मुराद हवास बाख्ता हो गया था। यूशे और मरहा मुंह खोले देख रही थी कि ये हुआ क्या है। तुम ठीक हो? नैना को लंबे सांस लेते देखकर मुराद ने पूछा। हाँ ठीक हूँ, शुक्रिया। नैना ने पानी वाली बोतल वापस की थी। मुराद ने गहरी सांस लेके खुद को पुरसुकून किया। नैना को देखकर तो इसकी सांस ही अटक गई थी। यूशे और मरहा एक दूसरे को देखकर मुस्कुराई थी। ओ तो ये बात है, क्या मैं आपको ज्वाइन कर सकता हूँ गाइस? पीछे से किसी की आवाज़ आई। सब हैरानगी से मुड़े। सामने शहराम खड़ा था। यूशे मुंह मोड़ गई थी। अरे शहराम भाई आप? मुराद खुशी से बोला था। इन तीनों ने हैरत से देखा, ये एक दूसरे को जानते हैं।
हाँ मैं मैंने डिस्टर्ब तो नहीं किया? शहराम मुस्कुराते हुए पास आया। नहीं नहीं, हम तो बस फ्रेश होने निकले थे। मुराद खुशी से बोला। हाँ वो तो नज़र आ रहा है। यूशे को नज़र के हिसार में लिए बोला था। पुलिस वाले भाई, आपको कोई काम नहीं है? जब देखो यहाँ वहाँ फिरते नज़र आते हैं आप। मरहा मासूमियत से बोली, क्या आप मुझ पर नज़र रखती हैं? शहराम भी इसी के अंदाज में बोला था। नहीं नहीं, मैं क्यों नज़र रखूँगी? मरहा सटपटाई थी। जिनको रखनी चाहिए वो तो पूछते नहीं। शहराम यूशे को देखता बोला था, क्या करने आए हैं आप यहाँ? यूशे चिड़ी थी। इस दिन ठीक से बात कर ली थी, इसीलिए शहराम को हौसला मिला था कि अभी भी कुछ बाकी है। नज़रों की प्यास बुझाने, शहराम बेशर्मी से बोला था। यूशे ने खा जाने वाली नज़रों से इसे घूरा था। अरे अब आ ही गए हैं तो गोलगप्पे खा लें, मिस यूशा आज का बिल दे रही हैं। मुराद ने बताना ज़रूरी समझा था। हाँ हाँ, फिर तो मैं ज़रूर खाऊंगा। शहराम ने शर्ट के बाजू ऊपर किए, जैसे गोलगप्पे खाने का नहीं कबड्डी खेलने को कहा गया हो। जिसको खाने हैं वो खुद पैसे दे के खा सकता है, मैं हर ऐरे गहरे का बिल नहीं दूंगी। यूशा दांत पीस के बोली थी। अरे आप ना दें बिल, बस अपना कुछ वक्त ही दे दें। शहराम ने मिन्नत करने वाले अंदाज में कहा था। क्या आप सब एक दूसरे को जानते हैं? मुराद से रहा न गया था। हाँ बिल्कुल, हम एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। क्यों यूशा जी? शहराम ने कहते हुए तस्दीक चाही थी। जी जानते हैं, यूशा ने दांत कचकचाते हुए कहा था। वो तीनों अपने खाने और बातों में मसरूफ़ हो गए थे। शहराम चलता हुआ यूशा के करीब आया था। मसला क्या है आपके साथ? एक बार अच्छे से बात कर ली, आप तो शेर ही होते जा रहे हैं। यूशा जबरा मुस्कुरा के बोली थी। वो तीनों इसे ही देख रहे थे। जब तक आप मेरी मान नहीं लेती तब तक मैं ऐसे ही आता रहूँगा, फिर चाहे आप मेरी नाक तोड़ दें या दांत। शहराम ने भी जताया था। आपसे तो बहस करना ही फजूल है। यूशा ने बात ख़त्म की थी। तो मत करे बहस, एक बार मेरी मानकर तो देखें। शहराम फिर बोला था। आपको मैंने एक बार कह दिया ना, अब कुछ नहीं हो सकता, आपको समझ नहीं आता। अब यूशा गुस्से से बोली थी। नहीं आता समझ, देखें अब तो इब्तिशाम की भी शादी होने वाली है, मुझे भी करनी है। शहराम का अपना ही दुखड़ा था। हाँ तो कर ले जाकर शादी, मैंने आपको मना कब किया है? यूशा जल के बोली थी। आप मान जाएं, मैं कल ही बारात ले आऊँगा। शहराम प्यार से बोला था। उफ, किस ढीठ मिट्टी से बने हैं आप, आपको समझ नहीं आता कि मुझे नहीं करनी शादी। यूशा झुंझला के बोली थी। नहीं आता समझ, आप मान क्यों नहीं जाती हैं मेरी बात? शहराम ने दो बदू कहा था। खड़े रहो यहीं, मैं जा रही हूँ। यूशा पैर पटकती हुई चली थी। लम्हे लम्हे में बसी है तेरे यादों की महक, ये बात और है कि आंखों से दूर रहते हो तुम। शहराम पीछे से बोला तो वो एक लम्हा रुकी फिर चली गई। नैना ने इसे जाते देखा तो शहराम के पास आई।
क्या हुआ, नहीं मानी? नहीं, लेकिन मैं भी अपनी आखिरी सांस तक कोशिश करूँगा। इनको मानना होगा, शहराम ने पुरअज़्म लहजे में कहा था। अगर आप कहें तो मैं बात करूँ? नैना को दोनों की फ़िक्र हुई थी। नहीं नैना, ये हम दोनों का मसला है, हम हल कर लेंगे। शहराम ने मना किया। वो नहीं चाहता था कि इनके बीच कोई और बोले। ठीक है, लेकिन अगर यही हाल रहा तो वो नहीं मानेगी। नैना फिक्रमंदी से बोली। क्या हाल? शहराम चौंका था। वो हर रात रोती है, अपना माजी नहीं भूल सकी। दिन में वो हम सब के साथ बहुत ज़्यादा खुश रहती है। एक नॉर्मल इंसान इतना खुश नहीं होता, और अगर यही हाल रहा ना, वो डिप्रेशन का शिकार हो जाएगी। प्लीज़ आप कुछ करो। नैना परेशान थी। हम्म, अब तो कुछ करना ही पड़ेगा मिसेस का, शहराम मुस्कुराया था। बस मैं एक केस हल कर लूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद मेरा सारा वक्त यूशा का होगा। क्या बातें कर रहे हैं आप लोग? मुराद करीब आके बोला था। तुमसे मतलब जो भी बात करें, नैना चिढ़ के बोली। इसको मुराद पता नहीं क्यों बुरा लगता था। अरे यार कुछ नहीं, बस ऐसे ही। तुम बताओ, एडजस्ट हो गए हो कराची में? शहराम ने बात बदली थी। हाँ बस हो ही गया हूँ, यहाँ के लोग काफ़ी अच्छे हैं, मुझे तो बहुत पसंद आए, मुराद लोगों को देखकर बोला था। वो तो मुझे नज़र आ रहा है कौन से लोग अच्छे हैं। खैर बेस्ट ऑफ लक, मैं चलता हूँ। शहराम इसका कांधा थपथपाता हुआ चला गया था। सीन चेंज। इब्तिशाम काम हो गया, अब बस मुझे जल्दी इस केस से जान छुड़ानी है, शहराम संजीदगी से बोला था। जी भाई, बस कुछ दिन और, फिर इस गैंग का ख़ात्मा हो जाएगा। जिस दिन इसने माल की डिलीवरी करनी है हम इसी दिन हमला करेंगे। मैंने प्लान बना लिया है, देख लो एक बार। इब्तिशाम भी अपना काम कर चुका था। दोनों मिलकर अपने मुल्क के दुश्मनों का ख़ात्मा करने को तैयार थे। ठीक है, बस जल्द से जल्द ये सब वाइंड अप करना है। शहराम ने फाइल देखते हुए सर हिलाया था। और तुम बताओ, तुमने ताजवर से बात कर ली? शहराम ने ऑफिस से निकलते हुए पूछा। नहीं, मैंने मोम से कहा था, वो कर लेंगी। शहराम सर हिला के गाड़ी में बैठ गया था। सीन चेंज। नहीं, मुझे नहीं लगवाना इंजेक्शन। एक पाँच छः साल का बच्चा काफ़ी चिल्ला रहा था। नर्स ने बहुत कोशिश की लेकिन वो बच्चा रोए जा रहा था। आप प्लीज़ इसको कुछ देर संभाल लें, मैं डॉक्टर को बुलाकर लाती हूँ। नर्स इसके साथ आने वाले लड़के को कहती हुई हवास बाख्ता सी बाहर भागी थी। डॉक्टर मरहा फ़ायज़ा के साथ बैठी हुई थी कि नर्स हाँफती हुई आई थी। क्या हुआ सिस्टर, आप भाग क्यों रही हैं? मरहा ने नरमी से पूछा था। वो आप प्लीज़ जल्दी चलें, एक बच्चे को देखना है, वो बहुत रो रहा है। ओके चलो, मरहा जल्दी से उठती हुई बोली थी। वो दोनों फ़ायज़ा को इग्नोर करके वहाँ से चली गईं। मरहा तो वैसे ही मारे बांधे ही बैठती थी, इसकी दोनों चुड़ैलें भी मसरूफ़ थीं। ऐसे इग्नोर होने पर फ़ायज़ा को आग ही तो लग गई थी। एक तो वैसे शयान इसको लिफ्ट नहीं करा रहा था और अब ये सब भी मरहा मरहा कर रहे थे। क्या हुआ आपको प्यारे बेबी? मरहा बच्चे के फूले हुए गालों को छू के बोली थी। बच्चा अपना रोना भूल के इस प्यारी सी डॉक्टर को देखने लगा, जो हमेशा की तरह ब्लैक हिजाब में प्यारी लग रही थी। क्या नाम है आपका बेटा? मरहा ने फिर से पूछा था। अहमद, बच्चे ने मुंह फुला के जवाब दिया था। अच्छा अहमद को क्या हुआ है, क्यों रो रहे हो? मरहा इसके हाथ पकड़ती हुई बोली थी। इंजेक्शन नहीं लगवाना मुझे।
बच्चा आंखों में आंसू लिए बोला था, क्यों, आपको डर लगता है? मरहा ने इसकी आंखें साफ की थी। बच्चे ने इस बात में सिर हिलाया, ओ कोई बात नहीं, आप तो ब्रेव हो ना, रोना बंद करो। मरहा ने कहते ही नर्स को इशारा किया था तो इसने इंजेक्शन लगा दिया। सिर्फ एक लम्हा लगा और इंजेक्शन लग गया। ओ ये क्या हुआ, इंजेक्शन तो लग भी गया, आपको दर्द हुआ? मरहा ने हैरान होते हुए पूछा था। बच्चे ने ना में सर हिलाया। चलो अब ये दवाई खा लो, फिर आप जल्दी से ठीक हो जाओगे। मरहा ने पिंक कलर की गोली दी थी, नहीं खानी। बच्चा काफ़ी ज़िद्दी था। हम्म, आपको चॉकलेट खानी है? मरहा सोचते हुए बोली थी। बच्चे ने जल्दी से हाँ किया था। अच्छा पहले आप ये दवाई खाओ, फिर मैं आपको चॉकलेट भी दूंगी और स्टोरी भी सुनाऊंगी। मरहा ने ज़्यादा लालच दी थी। पहले स्टोरी सुनाओ आप। बच्चा भी अपने नाम का एक था। अच्छा ठीक है, मैं अपना फ़ोन लेके आती हूँ, इसमें बहुत सारी स्टोरी हैं। मरहा कहती बाहर की तरफ गई थी। फ़ायज़ा जो दरवाजे में ही खड़ी सब देख रही थी, जल्दी से अपने फ़ोन से स्टोरी निकाल कर अंदर आई थी। जब देखा कि शयान के राउंड का टाइम हो रहा है, जल्दी से बच्चे को स्टोरी सुनाने लगी। डॉक्टर शयान ने ये देखा तो अंदर ही आ गया। आइए डॉक्टर शयान देखिए, ये बच्चा बहुत रो रहा था और डॉक्टर मरहा इसको ऐसे ही छोड़ के चली गई हैं। वो तो मैंने देख लिया तो मैंने चुप करा दिया है, वरना तो इसकी तबीयत ही ख़राब हो जाती। डॉक्टर फायज़ा ने मासूम बनने की पूरी कोशिश की थी। शयान के माथे पर बल पड़े थे। कहाँ है डॉक्टर मरहा? जी सर, मैं यहाँ हूँ। पीछे से आती मरहा ने जवाब दिया। आप में जिम्मेदारी नाम की कोई चीज़ है कि नहीं? आप रोते हुए बच्चे को छोड़ के क्यों गई थी और गई कहाँ थी आप? इतना ज़रूरी था जो आपने बच्चे को चुप भी नहीं करवाया। शयान को तो पता नहीं किस बात का गुस्सा था जो इस पर निकल गया। लेकिन सर, मैं अभी गई थी तो बच्चा चुप था। मैं तो सिर्फ स्टोरी सुनाने के लिए अपना फ़ोन लेने गई थी। मरहा सदमे से बोली। शयान जितना भी खड़ूस सही, लेकिन ऐसे कभी बात नहीं करता था। तो तुम्हारा क्या मतलब है मैं झूठ बोल रही हूँ? डॉक्टर फायज़ा हिकारत से बोली थी। मैंने ऐसा नहीं कहा। मरहा ने कुछ कहना चाहा। वॉट एवर, नेक्स्ट टाइम ऐसा ना हो। शयान कहता वॉकआउट कर गया था। डॉक्टर फायज़ा, आपने झूठ क्यों बोला सर से? तुम शयान से दूर रहो, हम दोनों के बीच मत आना। फायज़ा नफरत से बोल के चली गई थी। मरहा ने इस पर दो हर्फ भेज के बच्चे को दवाई दी। सीन चेंज। मुझे हुस्न अदा से क्या मतलब, बस इश्क मेरा अंदाज़ पिया। मैं दिल से तेरा दिल छू लूँ, कभी यूँ भी बन हमराज पिया। मोम, आपने बात की ताजवर से? इब्तिशाम बेचैनी से बोला था। जी बेटा जी, मैंने बात कर ली है, लेकिन मेरा ख्याल है कि एक बार आप खुद भी बात कर लो। सादिया बेगम इसके बाल संवारती हुई बोली थी। क्यों मोम, आपने बात कर तो ली है, काफ़ी है। हाँ बेटा, मैंने तो कर ली है। देखो, तुमने इसकी मदद की है और मैंने इसको बेटी बना लिया है। मुझे लग रहा है कि कहीं वो इस सब को एहसान और हमदर्दी ना समझ ले, इसीलिए एक बार तुम खुद इससे बात कर लो ताकि इसको फ़ैसला करने में आसानी हो। सादिया बेगम ने प्यार से समझाया। ठीक है मोम, मैं बात कर लूँगा। इब्तिशाम उठता हुआ बोला।
ताजवर अपने कमरे में टहलती सादिया बेगम की बातों को ही सोच रही थी कि दरवाजे पे दस्तक हुई। आ जाएं, बेड पर बैठती हुई बोली थी। क्या हम बात कर सकते हैं? इब्तिशाम ने वहीं खड़े होकर पूछा था। जी आ जाएं, ताजवर झिझकते हुए बोली थी। शुक्रिया, इब्तिशाम कहता सोफे पर टिक गया। मोम ने आपसे बात की है? इब्तिशाम कुछ तवक्कुफ़ के बाद बोला। जी, ताजवर अपनी उंगलियां चटखाती हुई बोली थी। देखो ताजवर, मैं एक बहुत सीधा सा बंदा हूँ, बहुत ज़्यादा अहद व पैमान नहीं करूँगा। बस इतना कहूँगा कि मैंने आपको कुछ महीने पहले एक गांव में देखा था। आप मुझे अच्छी लगी थी। इसके बाद मैं आपको भुला नहीं सका। फिर आपको इस दिन इस जगह पे देखकर मुझे लगा कि आपको मेरी ज़रूरत है, बस इसीलिए मैं आपको यहाँ लेकर आया था। आप मेरी मोहब्बत को हमदर्दी या एहसान ना समझ लेना। बस इतना कहूँगा कि मोहब्बत ना सही, बस आप मुझ पे एतबार कर लेना, मैं आपको मायूस नहीं करूँगा। Your presence in my life brings smile and loving thoughts in my heart. Ibtisham ने नरमी से अपनी बात समझाई थी। क्या आपको कुछ कहना है? जाते जाते पूछा। जी, वो मेरी स्टडी। ताजवर ने बात अधूरी छोड़ी। स्टडी की तुम फ़िक्र नहीं करो, शादी के बाद जितना चाहे पढ़ लेना, मैं बिल्कुल नहीं रोकूंगा। इब्तिशाम हंस के बोला। बस या और कुछ? नहीं, बस यही था। ताजवर सर झुकाए बोली। ठीक है, तुम मोम को बता देना। इब्तिशाम बाहर की तरफ बढ़ा। सीन चेंज। बस बहुत हो गया, अब मैं और बर्दाश्त नहीं करूँगी। मरहा चिल्लाती हुई इनके रूम में दाखिल हुई। क्या हो गया है गुलाबो, किसकी शामत आ गई? युशी प्यार से बोली। यार बहुत हो गया है, जब देखो ये मेकअप की दुकान मेरे काम का क्रेडिट ले जाती है और डॉक्टर शयान ने इस खलाई मखलूक की वजह से मुझे इतनी सुना दी। मरहा इधर उधर चलती हुई बोले जा रही थी। बैठ जा मेरी गुलाबो, बैठ जा। नैना ने हाथ पकड़ के बैठाया था। यार इसकी वजह से मुझे डॉक्टर शयान ने डांटा है, मेरी तो कोई गलती भी नहीं थी। मैंने सारा काम किया, बच्चों को भी मैंने ट्रीट किया था और शाबाशी वो ले गई है, ये कहाँ का इंसाफ है। मरहा रुहासी हुई। ठंड पा गुलाबो, तो पूरी बात बता, इसको हम देख लेंगे। यूशी ने हौसला दिया। मरहा ने ना ना नज़र आने वाले आंसू बहाते हुए पूरी बात बताई तो इन दोनों ने भी इसका अफसोस में भरपूर साथ दिया था। बस तू टेंशन ना ले, अभी तेरी दोस्तें ज़िंदा हैं, हम तेरे लिए ज़रूर लड़ेंगे। नैना ने एक्टिंग करने की पूरी पूरी कोशिश की। नैना की बात सुनकर तीनों ही हंस पड़ी। इतने में यूशा का फ़ोन बजा था। ढीठ कॉलिंग स्क्रीन पर जगमगा रहा था। नैना और मरहा एक दूसरे को देखकर खांसी थी। यूशा ने इग्नोर किया, लेकिन अगले ने भी कसम खाई हुई थी। पांच कॉल्स के बाद फ़ोन बंद हो गया तो यूशा ने सुख का सांस लिया, लेकिन अगले ही लम्हे मैसेज आना शुरू हो गए थे, बगैर रुके लाताद मैसेजेस। तूने नहीं देखने हैं तो मैं देखती हूँ, मरहा ने कहते हुए फ़ोन उचक लिया था। आहा, ये तो बड़े प्यारे मैसेजेस हैं, ज़रा मुलाहिज़ा फरमाएं, मरहा चहक के बोली थी।
मैं बताऊं मेरे दिल की खुशी क्या है? एक ही तस्वीर में हंसते हुए हम दोनों। वाह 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 वाह, क्या बात है। नैना ने दाद दी थी। अभी आगे भी सुनो, मरहा लहक के बोली थी। तुम मेरी हयात का वो खूबसूरत अनवान हो जिसे मैंने रूह के सफ़ाहत में दर्ज किया है। वल्लाह क्या लिखा है, नैना फिर बोली। किसी से कोई ताल्लुक़ नहीं है तेरे सिवा। मैं आजकल तेरी उल्फत के एतकाफ़ में हूँ। हाय अल्लाह जी, नैना शर्माई थी। यूशा ने दोनों को खा जाने वाले अंदाज में देखा था और शहराम पे गुस्सा भी आया था। ये तो कुछ नहीं है, आगे सुनो, मरहा मुस्कुराई। उससे बिछड़कर वहदानियत की हद कर दी, फिर जितनी भी मोहब्बतें आई रद्द कर दी। हाय अल्लाह जी, इतनी मोहब्बत, नैना दोनों हाथ मुंह पे रख के बोली थी। ये सुनने वाला है, मरहा ने दांत निकाले थे। इधर दो फ़ोन। यूशा ने झपटने की कोशिश की थी। चल हट, तूने तो पढ़ने नहीं है, हमें तो देखने दे। मरहा उछल के दूर हुई थी। नहीं होता मैं तुझसे जुदा, भरोसा रख रूह पोश, ये निकाह इश्क है, तेरा हक महर मेरी सांसें। अल्लाह जी कितना Romantic बंदा है। नैना की एक्टिंग देखने लायक थी। अब की बार यूशा भी मुस्कुराई थी। इसको मुस्कुराता हुआ देखकर नैना पास आई। एक बार इसकी मानकर तो देख ले, हर इंसान अलग होता है। वो तुझसे सच्ची मोहब्बत करता है तो इतने साल से इंतज़ार कर रहा है, वरना कब का तुझे छोड़ चुका होता। वक्त रहते सुन ले इसकी, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। हाँ यार, नैना ठीक ही कह रही है, वो खरा बंदा है। हमने इसकी आंखों में तेरे लिए मोहब्बत और इज्जत देखी है, क्या तुझे नज़र नहीं आती? मरहा भी पास बैठती हुई बोली थी। मैं भी भरोसा करना चाहती हूँ, लेकिन मुझे डर लगता है, अगर कुछ वैसा हो गया तो मैं मर जाऊँगी। यूशा नम आवाज़ में बोली थी। इस पर ना सही, अल्लाह पर भरोसा करके इसकी बात मान ले, मुझे पूरा यकीन है वो तुझे मायूस नहीं करेगा। नैना ने इसे साथ लगाया था। यूशा ने आंखों में आंसू लिए सर हाँ में हिलाया। याहू, मरहा ने नारा लगाया था। अब मेरा मसला भी हल करो। मरहा मुंह बना के बोली थी। अच्छा ठीक है, कल सबसे पहले इस खलाई मखलूक से निमट लेंगे। नैना ने रजामंदी दी थी। डॉक्टर मरहा, आपको डॉक्टर शायान बुला रहे हैं। एक नर्स नोक करके अंदर आई। ठीक है सिस्टर, आप जाओ। नैना ने इसको भेजा था। मैं कह रही हूँ, अब इसकी वजह से डॉक्टर शयान ने मुझे कुछ कहा ना तो मैं इसका सर फाड़ के आऊँगी। मरहा चबा के कहती हुई चली गई थी। जी सर, आपने बुलाया? मरहा इजाज़त लेके अंदर आई। इसका फूला हुआ मुंह देखकर शयान को एकदम से हंसी आई, लेकिन जब्त कर ली। जी बैठिए। शायान ने संजीदा शक्ल बना के बोला था। I am sorry doctor Marha, मैं इस टाइम कुछ ज़्यादा ही बोल गया था। मुझे नर्स ने बाद में बता दिया था कि डॉक्टर फ़ायज़ा ने झूठ बोला है। शयान गहरी सांस लेके बोला था। मरहा आंखें फैला के शयान की शक्ल देख रही थी। जी सर, आपने क्या कहा? मरहा को यकीन न आया कि खड़ूस सॉरी बोल रहा है, तो तस्दीक चाहिए थी। मैंने कहा सॉरी, मैंने आप पे बिलावजह गुस्सा कर दिया था। दरअसल मैं किसी और बात पर गुस्सा था। शयान ज़रा ऊंचा बोला था। गुस्सा तो शयान को इस इंसान पे आया था जो इस बच्चे के साथ था और मरहा को एक्सरे करती निगाहों से देख रहा था। कोई बात नहीं सर, इट्स ओके, मरहा अपनी हंसी छुपाती बोली।
शायान ने सर हिलाया था। मैं जाऊँ सर? उफ, ये मासूमियत। जी जी आप जाएं। और हाँ, आज काम अच्छा था आपका, शायान नज़रें चुरा के बोला था। फरहा सर हिलाती चली गई तो शायान ने गहरी सांस ली थी। पता नहीं आजकल क्या हो रहा था, लेकिन जो भी था कुछ अच्छा था। लोग सूरत पर मरते हैं, हमारा दिल इनके हिजाब पर आया है। So this is the end of this episode. Don't forget to like, subscribe and comment. खुदा हाफिज़।